Subscribe कीजिए CREDO SPERA channel को और बेल आइकन को दबाइए latest technology and facts video सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है एक और नई फ्रेश टेक वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं huawei mate 20 की, जो कि है बहुत ही एक शानदार सा फोन। इसकी huawei mate 20 Pro की हमने ऑलरेडी स्पेसिफिकेशन और उसकी सारी डिस्कशन हमने डिटेल्स के बारे में कर ली थी और अब बारी आती है भाई huawei mate 20 की। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो को लास्ट तक देखना वरना आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे।
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me.
तो दोस्तों शुरुआत करते हैं सेंसर की तरफ से। तो सेंसर के मामले में आपको इसके अंदर मिल जाएगा light sensor, then proximity sensor, accelerate sensor, gyrometer और साथ ही साथ ई कंपास भी। बात करो फिंगरप्रिंट सेंसर की तो वो आपको शायद से मिल सकता है अंडर डिस्प्ले या फिर मैं कहूँ रेन माउंटेड भी मिल सकता है। अभी खैर ये चीज कंफर्म नहीं है। खैर आगे बढ़ते हैं जनरल सेटिंग्स की तरफ या कहूँ जनरल फीचर्स की तरफ। तो इसमें आपको मिल जाएगी क्विक चार्जिंग, जो कि एक अच्छी बात है भाई, फटाफट अपने मोबाइल को चार्ज कर लो चलने से पहले कहीं पे भी। और साथ ही साथ आपको इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम के तौर पर मिल जाएगा एंड्रॉइड 9.0 यानी कि एंड्रॉइड पाई। इसके अंदर आपको सिम स्लॉट्स मिल जाएंगे, डुअल सिम यानी और एक होगा GSM, दूसरा भी होगा GSM। इसमें आप डाल सकते हो LTE भी और साथ ही साथ HSP भी। ये होने भाई नेटवर्क टेक्नोलॉजी के मामले में 4G phone. और साथ ही साथ अब बात कर लेता हूँ इसकी ऑडियो जैक की। तो इसमें आपको 3.5 mm का जैक मिलने वाला है, क्योंकि आजकल हालांकि जनरली हमें देखने को मिल रहा था कि काफी सारे फोन्स जो हैं उनके अंदर 3.5 mm का जैक नहीं था, लेकिन इसमें आपको मिल जाएगा, तो ये एक अच्छी बात है। खैर आगे बात कर लेते हैं इसकी चिपसेट की। तो चिपसेट के मामले में भाई आपको मिल जाएगा है सिलिकॉन कैरिन 980, जो कि बीट कर चुका है एप्पल के A12 bionic को, यानी कि जो एप्पल का अभी लेटेस्ट फोन रिलीज हुआ है उसका जो चिपसेट है वो इससे कमजोर है। तो ये एक अच्छी बात है भाई, एंड्रॉइड के पहले दो ऐसे फोन जो कि एप्पल को बीट कर चुके हैं, यानी कि एक है huawei mate 20 और दूसरा है huawei mate 20 Pro, जिसकी प्रीवियस वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूं मैं, उसको भी देखना हो तो देख लेना भाई, कार्ड पे शायद शो कर रहा होगा। खैर आगे बात कर लेते हैं इसकी ग्राफिक्स यानी कि GPU की। तो इसका आपके अंदर मिल जाएगा आपको मिली G76 MP10। Then बात कर लेते हैं प्रोसेसर की, तो वो होने वाला है ओक्टा कोर, जिसमें होगा 2.6 गीगाहर्ट्ज के साथ डुअल कोर, और दूसरा होगा Cortex A76 plus 9.1.9 gigahertz dual core Cortex A76 plus 1.8 gigahertz quad core, वो होगा Cortex A55। तो यानी कि अलग अलग तरीके से आपको चीजें मिल जाएंगी देखने को इस फोन के अंदर। अगर मैं आर्किटेक्ट की बात करूँ तो ये होने वाला है 64 बिट का, इसकी रैम होगी 6 GB की। अगर मैं स्क्रीन की डिस्प्ले टाइप की बात करूँ तो वो होने वाला है AMOLED। और मैं बात करूँ अगर इसकी ग्लास की जो ग्लास का गार्ड है वो है भाई कोरिना गोरिल्ला ग्लास। उसका वर्जन अभी तक पता नहीं लग चुका है, लेकिन जहां तक अंदाजा लगाया जा रहा है वो होगा कोरिना गोरिल्ला ग्लास 5। Then बात कर लेते हैं स्क्रीन साइज की, तो वो होगा 6.2 इंचेस का, सेंटीमीटर में कहूँ तो 15.75। तो ये एक अच्छी बात है। रेजोल्यूशन पे आ जाऊँ, रेजोल्यूशन में आपको मिल जाएगा 1080 into 2244 pixels, ये एक अच्छी बात है। या फिर मैं दूसरी तरीके से कहूँ तो ये होने वाली है 2K का रेजोल्यूशन, जो इसमें की इमेज क्वालिटी होगी काफी ही शानदार। अब बात कर लेता हूँ भाई स्टोरेज की, तो इसमें होगा भाई इंटरनल होगा 128 GB का, बट एक्सपांडेबल होने वाला है ये 256 GB तक। तो अब देखी जाए तो भाई ये चीज़ रिक्वायर्ड थी और ये चीज़ आपको मिल गई। खैर बात कर लेता हूँ अब कैमरा की, तो कैमरे में भाई आपको मिल जाएगा, फीचर्स पे पहले बात कर लेते हैं, वो आपको मिल जाएगा digital zoom, auto focus, auto flash, then उसके बाद face detection, smile detection, touch to focus, मतलब ये तो एक फीचर है। खैर इसकी इमेज रिजोल्यूशन अगर ये खींचता है तो आपको मिल जाएगा 4000 into 3000 pixels, और अगर इसे अब देखा जाए सही तरीके से तो ये हो जाएगा भैया 4K में, मतलब तकरीबन पास पहुंच रहा है 4K के। तो एक अच्छी बात है भाई। बात कर लेता हूँ इसकी रेजोल्यूशन की या फिर कहूँ उसकी मेगापिक्सल्स की, तो वो है भाई 24 मेगापिक्सल फ्रंट फेस वाला। अब बैक कैमरा की क्या हालात हैं भाई, ये इन्फॉर्मेशन तो मुझे अभी तक देखने को नहीं मिली इसके अंदर। खैर कोई बात नहीं भाई, जब बैक कैमरा की इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर इन्फॉर्म कर दूंगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं इसकी फ्लैश की तरफ, तो वो होगा डुअल कलर LED flash. जब ये रिकॉर्ड करेगा वीडियो को तो करने वाला है 3840 into 2160 pixel at the rate of 30 FPS, यानी कि भैया 3K पर। तो ये एक अच्छी बात है भाई, कहीं भी इंफॉर्मेशन नहीं है, ये सफिशिएंट है फिर भी। खैर आगे बढ़ते हैं भाई इसकी बैटरी के ऊपर, तो बैटरी आपको मिल जाएगी 4200 mAh की, जो कि क्विक चार्जिंग को Support करती है। तो ये थी एक देखने वाली बात कि भाई आप कहीं भी जाना अपने फोन को बहुत जल्दी चार्ज कर लो। खैर इस फोन के अंदर जो मेन हाईलाइट हमेशा हर बार की तरह हमें देखने को मिली तो वो यही थी, सिर्फ और सिर्फ यही थी कि ये कर चुका है A12 bionic को बीट। बाकी तो मेरे को भाई नॉर्मल जनरल सेटिंग्स लगी, जनरल इसकी जो फीचर्स हैं वो काफ़ी जनरल हैं, मतलब हर फोन में मिल जाते हैं देखने को, लेकिन एक चीज़ जो नहीं मिलती वो इसका चिपसेट ही है। खैर ये अब अच्छी बात है भाई, इस फोन के बारे में हमारे पास इंफॉर्मेशन ही थी, अगर आगे कुछ इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। हाँ मैं एक चीज़ भूल गया बतानी, रैम के बारे में बात करना एक्चुअल में भूल गया पता नहीं कैसे। तो भाई इसकी रैम आपको मिल जाएगी 6 GB की, स्क्रीन साइज मेरे को ध्यान नहीं, मैंने आपको बताया नहीं बताया तो बता देता हूँ 6.2 इंचेस का। खैर मैंने बता दी थी, मुझे अभी याद आ रहा है। <laughs> कोई बात नहीं, बता दी थी तो भी दोबारा सुन लिया आपने, कोई दिक्कत की बात थी नहीं। खैर भाई यही इन्फॉर्मेशन थी, कुछ आता है आगे तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और साथ ही साथ जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि भाई कोई फर्क नहीं पड़ता आप लाइक करो डिसलाइक करो, मतलब मेरे लिए वैल्यू है ऑब्वियसली, आप लाइक करते हो मेरे को अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, मैं और मोटिवेट होता हूँ नई वीडियोस बनाने के लिए। तो भाई इसलिए बोल रहा हूँ आपको वैसे फर्क नहीं पड़ता है, लाइक का बटन नहीं दबाना है, तुम्हारा कौन से पैसे लग रहे हैं यार, जैसे एक लाइक का बटन क्लिक करो आपका काम खत्म। और साथ ही साथ Subscribe करके बिना तो बिल्कुल मत जाना, क्योंकि भाई अपडेट कैसे मिलेगी मेरी तरफ से, अगर कोई आएगी तो Subscribe करके ही तो मिलेगी ना।
खैर बस यार, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो भाई, ताकि उन्हें भी पता लगे कि HUAWEI mate 20 की इंफॉर्मेशन आपको उनसे पहले मिल गई। और बस यार, तब तक के लिए good bye, take care, stay awesome, be kind to one another.